ऑपरेशन के लिए पैसे नहीं हमारे पास, इसलिए मैं किडनी दे रही हूँ इनको।
नमस्कार, मैं हूं रवि सिंह। मैं आपको लेकर आया हूं आज उधमपुर वार्ड नंबर 7 शक्ति नगर एससी मोहल्ले में। पहले मैं आपको ये बता दूं कि काफ़ी समय पहले मैंने कुछ ऐसी स्टोरियाँ भी बताई थी गरीबी को लेकर, और फिर एक तो ऊपर वाले की ओर से गरीबी और फिर कोई बीमारी लगना, कहीं ना कहीं देखें तो उन लोगों के लिए काफ़ी परेशानी बनती है। खासकर जब इलाज कराने की बारी आती है, उस समय जब पैसे बताए जाते हैं, उस समय लोगों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। आज मैं उस घर में लेकर आया हूँ आपको, जयप्रकाश यहाँ पर रहते हैं। पहले मैं आपको उस घर के बारे में बता दूं कि ये घर उनका बना हुआ है, ये टीन का मकान है। अगर ऊपर देखें तो ये लेंटर नहीं है, टीन पड़ी हुई है। और काफ़ी गरीब लोग हैं, ये मजदूरदार ये लोग हैं, मजदूरी करके अपना पेट पालते हैं, बच्चों की परवरिश की जाती है। लेकिन मैं अंदर आपको लेके चलता हूँ कि कहीं ना कहीं देखें तो ये लोग गरीबी की मार से और बीमारी की इलाज से इन लोगों को इन लोगों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है। लेकिन मैं फिर आपको बता दूं कि ये मैं घर आपको लेकर आ रहा हूं अंदर। ये सामने ये परिवार है, ये तीन बच्चे हैं इनके, दो लड़कियां एक लड़का है। और ये बेड पर जो व्यक्ति लेटे हुए हैं, इन्हें किडनी, इनकी किडनियाँ बताई जा रही हैं कि इनकी किडनियाँ फेल हो चुकी हैं। देखिए, अगर किडनी फेल होती है तो काफ़ी पैसा खर्च होता है उन्हें इलाज के लिए, या तो फिर चेंज करवाना पड़ती है, तो अगर हॉस्पिटल में भी जाएँ तो काफ़ी पैसा लगता है इस पर। लेकिन मैं इनसे ही बात करना चाहूँगा कि आखिर क्या हुआ, पैसे उनके पास हैं कि नहीं, क्या ये अपील करना चाहेंगे लोगों से। सबसे पहले आप ये बताएं कि ये आपको ये बीमारी कब से लगी हुई है? ये
ये लगभग कोई तीन साढ़े तीन महीने से।
तीन साढ़े तीन महीने हो गए हैं।
जी जी।
क्या बताया जा रहा है डॉक्टरों की ओर से?
डॉक्टर की ओर से बोला कि ये आपकी किडनी फेल हो चुकी है तो ये ऑपरेशन करना पड़ेगा, किडनी ट्रांसप्लांट करना पड़ेगा आपको।
ट्रांसफ़र करने पड़ेगी क्या कितना पैसा बताया जा रहा है?
जी हाँ। लगभग तो जम्मू ने हमें चंडीगढ़ पीजीआई में चेक करवाया, उन्होंने कहा कि यहाँ पे कोई पाँच सात लाख रुपये खर्चा आपका आ जाएगा।
सात लाख रुपया खर्चा है।
जी हाँ। तो यहाँ पर मोदी आयुष्मान कार्ड वगैरह कुछ नहीं चलेगा।
आयुष्मान कार्ड बनाया गया आपका?
जी हाँ, चलेगा नहीं।
चलेगा वहाँ पे नहीं चलेगा
नहीं चलेगा, पीजीआई में बिल्कुल नहीं चलेगा। तो सर मैं ही कमाने वाला हूँ अकेला।
घर में?
घर में मैं ही कमाने वाला हूँ, तीन बच्चे हैं मेरे, देख सकते हैं आप, ये हैं वो हैं। तीन चार मैं दिहाड़ी लगाता हूँ, मजदूरी करता हूँ।
क्या काम करते हो आप? मजदूरी करते हो। तीन बच्चे हैं आपके।
तीन बच्चे हैं, खाने पीने का भी बहुत मुश्किल है।
किडनी ट्रांसफ़र के लिए कहा जा रहा है, क्या किडनी देने के लिए कोई तैयार हुआ है?
किडनी देने के लिए मेरी वाइफ तैयार हुई है, मेरी वाइफ देना चाहती जी हाँ।
आपकी बीवी वो किडनी दे रही हैं?
दे रही हैं जी हाँ, लेकिन उसके लिए खर्चा बहुत ज़्यादा आ रहा है, आयुष्मान कार्ड से नहीं हो रहा है। एक तो अगर आयुष्मान कार्ड से कहीं से हो भी जाता है, लेकिन फिर भी खर्चा कौन करेगा? दवाई खर्चा है, घर का बच्चों का रोटी खर्चा है, आने जाने का खर्चा, रहने का खर्चा, वो कहाँ से करेंगे कितना पैसा?
तो क्या अपील करना चाहेंगे लोगों से?
मैं आप लोगों से ये अपील करना चाहता हूँ हाथ जोड़ के कि मेरी ज़्यादा से ज़्यादा मदद करें कि मेरे बच्चे भी छोटे छोटे हैं और मैं ठीक हो सकता हूँ अगर आप लोगों को सहयोग हो तो।
आपने देखा कि ये थे जयप्रकाश जी, जिन्होंने लोगों से अपील की गई है कि लोग सहयोग करें, इनकी मदद करें, ये ठीक हो सकते हैं, लेकिन आप लोगों का सहयोग, कई संस्थाएं बनी हुई हैं और मैंने पहले भी आपको बताया कि इस चीज़ के लिए काफ़ी लोग तैयार रहते हैं, सिर्फ उन लोगों को पता होना चाहिए। लेकिन मैं फिर आपको बता दूं कि जयप्रकाश, जयप्रकाश जी कितनी उम्र है आपकी?
मेरी उम्र सिर्फ चालीस साल है।
चालीस साल के करीब हो आप और मजदूरी करते हो।
जी जी हाँ जी।
चालीस साल इनकी उम्र है और मजदूरी करते हैं। मैंने पहले भी आपको बताया कि ये दो कमरे बने हुए हैं, टीन ऊपर है, छत, तीन बच्चे हैं, ये पढ़ते हैं, इनकी बीवी इनके साथ है, मैं उनसे ही बात करना चाहूँगा। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम रंजना है।
क्या कहेंगी आप?
मैं ये कहना चाहती हूँ कि मेरे पति बीमार हैं बहुत, इनके किडनी की प्रॉब्लम आ रही है, तो इसलिए डॉक्टर ने बोला ऑपरेशन कराओ इनका। ऑपरेशन के लिए पैसे नहीं हमारे पास, इसलिए मैं किडनी दे रही हूँ इनको, ट्रांसफ़र के लिए बोले हैं डॉक्टर, तो इनको हाँ जी मैं दे रही हूँ, लेकिन खर्चा बहुत आ रहा है, इसके लिए परेशान हैं हम बहुत।
किडनी आप अपनी दे रहे हो?
बहुत हर मदद मांगी लेकिन किसी ने की नहीं हमारी मदद। हम गरीब हैं बहुत, इसलिए मैं ये चाहती हूँ कि मेरे पति की मदद करे कोई और इनको।
आ, आप क्या काम आप करते हो कोई काम?
मैं कुछ भी नहीं करती हूँ।
अभी
हाँ, मैं बस घर पे ही बच्चों का ध्यान रखती हूँ, घर के लिए बस। बच्चे हाँ हाँ, बस ऐसे चले किसी किसी से मांग मांग कर कर रहे हैं हम।
तीन महीने से ये अपने घर में आई है, तो का, रोटी का खर्चा कैसे चल रहा है आपका अभी?
दवाई का खर्चा, घर का खर्चा, बच्चों की पढ़ाई चल रही है, बच्चे हमारे तीन। इनकी यही कह हम यही कहना चाहते हैं हमारी कोई मदद करे और हमें बहुत परेशान हैं, इसलिए क्या बोलूँ। और इससे इसके अलावा मेरे पति की बड़ी हालत ख़राब है। कमाने वाले यही हमारे घर में, हमारे छोटे बच्चे हैं तीन, दो, हाँ तीनों नहीं पढ़ते हैं, एक छोटी लड़की दो साल की अभी, हाँ दो पढ़ रहे हैं, तो उनका भी खर्चा होता है, घर का भी खर्चा, इनका दवाइयों का खर्चा, तो फिर कैसे करूँगी मैं?
तीनों पढ़ते हैं ये? अच्छा।
मैं क्या काम काम करती नहीं, घर पे जाऊँगी मैं काम करूँगी जाके इनके लिए, फिर कमा के लाऊँगी, फिर खाएंगे बच्चे और मेरे पति। कहाँ जाएँ काम करने के लिए, कहाँ जाएंगे ये?
देखिए, ये जयप्रकाश जी की पत्नी थी ये, लेकिन इनका यही कहना था कि तीन बच्चे हैं, वो बीमार हैं, तीन महीने से वो बीमार हैं, लेकिन कितना मांगेंगे लोगों से, ये मांग कर गुजारा किया जा रहा है तीन महीने से लगातार। लेकिन लोगों से बार बार यही अपील की जा रही है कि अगर कोई भी मदद करना चाहे, देखिए ज़बरदस्ती इसमें किसी से नहीं की जाती, किसी का मन करता है तो मैं आपको फिर एड्रेस बता रहा हूँ, ये वार्ड नंबर सात शक्ति नगर एससी मोहल्ला पड़ता है। अगर आप किसी से भी पूछें कि जयप्रकाश का घर कहाँ पे है, ये मजदूरी करते हैं, कहाँ पे आई हो तो लोग आपको ये भी बताएंगे, लेकिन इनका नंबर, फ़ोन नंबर भी मैं आपको देने जा रहा हूँ, इनसे आप खुद भी बात कर सकते हैं। जयप्रकाश जी, अपना फ़ोन नंबर बोल दें अपना।
मेरा फ़ोन नंबर अठानवे पाँच सौ इक्यासी अठाई तीन सौ छियालीस।
दोबारा बोलें।
अठानवे पाँच सौ इक्यासी अठाई तीन सौ छियालीस।
देखिए, इन्होंने अपना फ़ोन नंबर बताया। अगर कोई व्यक्ति इनसे बात करना चाहता है तो वो अपनी बात भी कर सकता है, पूछ सकता है इनसे, एड्रेस भी पूछ सकता है, कोई भी मदद करना चाहे। लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम, सबसे बड़ी परेशानी पैसे की आ रही है कि इन्हें पैसे चाहिए। किडनी इनकी बीवी दे रही है, लेकिन ट्रांसफ़र के लिए पैसे काफ़ी लगते हैं। जैसे ये बता रहे हैं कि पाँच सात लाख रुपए तक खर्चा आएगा, लेकिन सरकार की ओर से बड़े बड़े वादे किए जाते हैं, बड़े बड़े दावे किए जाते हैं कि आपको कार्ड दिया जाएगा, ये कार्ड हर एक जगह चलेगा। लेकिन देखिए, इसी बीमारी के लिए, चाहे वो कैंसर है, चाहे वो किडनियाँ ख़राब हुई हैं, इसी बीमारी के लिए ये कार्ड बनते हैं। पाँच लाख रुपए तक ये सरकार की ओर से दिया जाता है। लेकिन फिर भी अगर ये व्यक्ति मांग कर ये कर रहे हैं तो फिर उन कार्ड का क्या फ़ायदा? सरकार की ओर से जो कार्ड बनाए जाते हैं उसका क्या फ़ायदा? कहीं ना कहीं देखें तो ये पूरा परिवार परेशानी में जूझ रहा है। लोगों से बार बार अपील की जा रही है कि लोग इनकी मदद के लिए आगे आएँ, चाहे वो कोई संस्था हो, चाहे कोई मदद इस तरह करना चाहता हो। देखिए, परिवार वाले बड़े रहते हैं और परिवार वाले भी ये जानते हैं, जिनके घर में बच्चे रहते हैं, बच्चे छोटे हैं, ये दो लड़कियां और एक लड़का है, आखिर इनका पालन पोषण किया जाएगा, कैसे किया जाएगा? आप लोगों से अपील की जाती है बार बार कि इन लोगों की मदद करें। फ़ोन नंबर दिया गया है, आप फ़ोन पर भी बात कर सकते हैं, फ़ोन पर इनका एड्रेस भी पूछ सकते हैं। कैमरामैन अजय के साथ रवि सिंह, वीरा चैनल, उधमपुर।